Hello friends, welcome you all. ये ANCHOR VWAP की हमारी सेकंड video है। फर्स्ट video में मैंने आपको बताया था कि हम किस तरीके से जो स्विंग ट्रेड होती हैं या लॉन्ग टर्म ट्रेड होती हैं उनको बड़े आसानी से हम फाइंड कर सकते हैं ANCHOR VWAP की मदद से। तो इस video में आपको बताऊंगा ANCHOR VWAP की मदद से आप किस तरीके से इंट्राडे ट्रेड फाइंड कर सकते हैं और जो भी यहाँ पर इंट्राडे ट्रेड मिलेंगी उनकी प्रोबेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा हाई होती है। तो video आपने पूरा देखना है और video अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक जरूर करना video को और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है आपने। ये आपके सामने bank nifty का चार्ट है और अभी मार्केट लाइव है। आप देखो, आप देख रहे हो यहाँ पे थर्टीन फिफ्टी टू यानी कि तेरह बज के बावन मिनट हुए हैं यहाँ पे। और हम इसमें क्या करना है, हमने फाइव मिनट के टाइम फ्रेम का चार्ट है। हम जो ANCHOR VWAP के levels को हम इस पर प्लॉट करेंगे वो हम करेंगे वन आवर पे, यानी कि वन आवर पे हम सपोर्ट और resistance दोनों मार्क करेंगे बेस्ड ऑन बड़े प्लेयर्स, यानी कि जिन जो बड़े प्लेयर्स हैं उन्होंने कहाँ पे बाइंग की और कहाँ पे उन्होंने सेलिंग की है। तो मैं इसको फाइव मिनट के चार्ट को वन आवर का चार्ट करता हूँ यहाँ पे। आप ध्यान से समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और आपकी ट्रेडिंग में आपको बहुत हेल्प करेगा। हमने इसको कर लिया यहाँ पे वन आवर के टाइम फ्रेम पे। सबसे पहले आपने क्या देखना है, आपने ये देखना है कि जो पीछे का दो तीन दिन का, ज़्यादा पीछे नहीं जाना आपने क्योंकि हमने इंटरडे की ट्रेड लेनी है, तो पिछले तीन चार दिन का हमने ये देखना है या दो तीन दिन का कहाँ पे हमारा स्विंग हाई बना है और कहाँ पे स्विंग लो बना है। जो बड़े प्लेयर्स हैं, जो एफ I D S हैं, वो हमेशा ऊपर के लेवल पर सेल करेंगे, नीचे के लेवल पर बाय करेंगे। ठीक है, हमेशा मोस्ट ऑफ टाइम्स ये लोग प्रॉफिट में होते हैं, वो तभी होते हैं जब वो ऊपर के लेवल पर सेल करेंगे और नीचे के लेवल पर बाय करेंगे। तो हमने यही levels, यानी कि फिर जब उन्होंने यहाँ पे सेल किया है तो वो अपनी इसकी पोजीशन को हमेशा डिफेंड करेंगे और यहाँ पे उन्होंने बाय किया है हमेशा वो अपनी इस पोजीशन को यानी कि अपने प्राइस को डिफेंड करेंगे। ठीक है, ANCHOR VWAP के सहारे से, ANCHOR VWAP की हेल्प से हम जान सकते हैं कि जो बड़े प्लेयर्स हैं उनका बेस्ट प्राइस यानी कि उनका एवरेज प्राइस क्या है। ठीक है, तो सबसे पहले हमने क्या करना है, स्विंग हाई इसको ले लेते हैं और ये स्विंग इसको ले लेते हैं। यहाँ पे हमने अपना ANCHOR VWAP लगाना है। आपने अगर मेरी जो पहली video ANCHOR VWAP की अगर वो नहीं देखी है तो मैं आपको बता देता हूँ ANCHOR VWAP को आपको कहाँ से मिलेगा। ये आप सामने देख रहे हो, ये अभी ANCHOR VWAP लगा हुआ है बट ये बाय डिफ़ॉल्ट नहीं लगा होगा। बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे आपको ट्रेंड लाइन दिखेगी। ठीक है, आपने क्या करना है, इस ट्रेंड लाइन के इस पे जो एरो इस पे जाना है स्टेप पे, और यहाँ पे आप ANCHOR VWAP पे क्लिक कर देंगे तो अब ये हमारा ANCHOR VWAP यहाँ पे आ गया है। ठीक है, अब मैं इस पर क्लिक करूँगा ANCHOR VWAP पे। अब हमारा जो स्विंग हाई है पीछे के दो तीन का मैं देखूंगा तो ये मेरे को एक स्विंग हाई दिख रहा है अपना, और इस वाली वॉल्यूम, इस वाली कैंडल पे वॉल्यूम भी हमारी अच्छी है। तो मैं क्या करूँगा, इसको इस कैंडल पे कहीं भी मैं क्लिक करूँगा, मैंने क्या करना है बेसिकली इस कैंडल का हाई और लो मार्क करना है। ठीक है, तो मैं, मैंने क्लिक किया, ये ऊपर हाई हो गया है क्योंकि ऑलरेडी सेटिंग हाई की है। मैं बताता हूँ आपको, यहाँ पे सोर्स हाई, ठीक है, ये ओके, तो ये मेरा ANCHOR VWAP plot हो गया है हाई से। ऐसे ही मैं क्या करूँगा, इसके लो पे भी प्लॉट करूँगा ANCHOR VWAP को। इस कैंडल पे मैं क्लिक करूँगा, मैंने सेम कैंडल पे क्लिक किया यहाँ पे, उसके बाद मैं सेटिंग में गया, सेटिंग में जाके ये ऑलरेडी हाई था, मैं इसको यहाँ पे सोर्स को लो करूँगा, ठीक है। तो मेरा ANCHOR VWAP क्या है यहाँ पे हाई भी और लो भी दोनों लग गया है। तो मेरे पास ये दो लेवल हो गए हैं और मेरे पास दो प्राइस के लेवल हो गए हैं जहाँ पे एफ आई और डी I S की जो बड़े प्लेयर्स हैं उनकी एवरेज बाइंग है, ठीक है। तो ये मेरे दोनों जो लेवल हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है और ये मुझे मेरी इंट्राडे ट्रेडिंग में बहुत हेल्प करेंगे। इन्हीं के बेस पे मैं अपनी जो मेरी एंट्री होगी, एग्जिट होगी वो लूँगा और ये एक dynamic support और डायनेमिक लेवल है, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, मैंने अपने लेवल्स मार्क कर लिए यहाँ पे, मैं जाऊँगा अब यहाँ पे फाइव मिनट के चार्ट्स पे, क्योंकि जो ट्रेड लेनी है वो फाइव मिनट के चार्ट पे लेनी है। तो यहाँ पे हम फाइव मिनट के चार्ट पे चले गए हैं, ठीक है। थोड़ा सा हम पीछे चले जाते हैं जहाँ से हमने मार्क किए हैं, जिससे पता लगेगा कि ये जो लेवल्स हैं ये कैसे काम करते हैं, कितने अच्छे तरीके से काम करते हैं, आपको यहाँ पे पता लगेगा। मैं पीछे ले जाता हूँ उसको। तो हमने यहाँ से ये लेवल मार्क किए थे, ठीक है। हमने जो ये लेवल मार्क किए हैं ये हमारे बहुत सही dynamic support और डायनामिक हमारे resistance लेवल हैं। अब आप यहाँ पे देखें, जब भी मार्केट हमारा इन दोनों उनसे ऊपर होगा, ठीक है, दोनों जो लाइन हमारी यानी दोनों लेवल इनसे ऊपर होगा, तो यानी कि एक बुलिशनेस होगी मार्केट में, ठीक है, यानी कि तेज़ी है मार्केट में। और जब भी ये नीचे होगा तो आप समझो यहाँ पे एक बेरिशनेस है। यहाँ पे आप देखें ये तो ऊपर गया, एक कैंडल इसने इसमें बुलिश दिखी, उसके बाद यहाँ पे एकदम से नीचे आ गया, यानी कि यहाँ पे स्टॉप लॉस ट्रिगर क्या होगा, लो को ट्रैप क्या होगा, फिर एकदम से नीचे आ गया यहाँ पे ये। यहाँ पे क्लियर कट इसने कैंडल बंद भी की, उसके बाद जो सेकंड कैंडल है वो भी इसने नीचे ही बंद की। तो यहाँ पे आप आराम से एंट्री ले सकते हो। यहाँ पे आप एंट्री लेते हो, यानी कि आपने पुट लेनी है या फिर आपने कोई बेरिश पोजीशन बनानी है यहाँ पे। यहाँ पे आपने एंट्री ली, उसके बाद ये लेवल आपका जो अगर आपने नीचे से वो की है, अपनी पोजीशन बनाई है, यानी कि कोई बेरिशनेस पोजीशन बनाई है, तो जो ऊपर वाला लेवल है ये आपका स्टॉप लॉस लेवल होगा। जब भी इस पर यहाँ आएगा आपने <clears throat> sorry trade से निकल जाना है। तो यहाँ पे आप देखो आपने यहाँ पे कहीं पे एंट्री की होगी, उसके बाद इसने आराम से आपको बहुत अच्छी एक नीचे की मूवमेंट दी है, बहुत अच्छी नीचे की मूवमेंट दी है इसने आपने, ठीक है। उसके बाद अगर आप ट्रेड में बने हुए रहते हो तो भी आपको इसने यहाँ पे एक रेजिस्टेंस फेस किया है, ठीक है, जस्ट इसको टच करके नीचे आ गया। उसके बाद भी आप देखो बहुत अच्छी नीचे की मूवमेंट है, ये कॉन्टिन्यूसली इसके नीचे चला रहा है। तो यहाँ पे एक आपको इंट्रा डे के अंदर ही बहुत अच्छी ट्रेड मिल गई है। आपने अगर सेम डे ट्रेड की होगी, यहाँ पे आपने कहीं बाई किया होगा तो यहाँ पे मार्केट क्लोज होगा तो आपको आराम से यहाँ पे एक अच्छी ट्रेड मिल गई होगी, नीचे की मूवमेंट है। अगले दिन भी आपने ये ऊपर गया, फिर इसके बाद नीचे आया, ठीक है। अगर आपने उसके बाद यहाँ पे एंट्री की होगी, यहाँ पे कोई पुट की पोजीशन आई होगी, नीचे की पोजीशन आई होगी, ठीक है, उसके बाद भी इसने बहुत अच्छी यहाँ पे, क्योंकि ये इसको टच नहीं किया उसके बाद इसने ऊपर वाले लेवल को, तो आप देखो बहुत अच्छी इसने मूवमेंट नीचे की दी है, ठीक है।
I hope आप, आपको ये चीज़ समझ आ रही होंगी। उसके बाद आप देखें यहाँ पे कंटिन्यूसली नीचे, यहाँ पे, यहाँ पे नीचे आया, यहाँ पे आप पोजीशन बना सकते हो आराम से, आपको प्रॉफिट ट्रेल करोगे बहुत अच्छा प्रॉफिट होगा यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे एक बहुत अच्छी बाइंग हुई है। बाइंग होने के बाद आप देखें यहाँ पे, यहाँ पे आके इसने एक सपोर्ट resistance लिया है। तो ये जो लेवल्स हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो लेवल्स हैं इनको देखो, जो बड़े प्लेयर्स हैं उन्होंने इन लेवल्स पे सेल किया हुआ है। अब जब कोई भी, मतलब चाहे कोई दूसरा बड़ा प्लेयर हो, कोई भी इस लेवल के पास लेके आएगा प्राइस को, वो अपने लेवल को डिफेंड करेंगे। वो ये इनका प्राइस है, वो उनका एवरेज प्राइस है, इस प्राइस के ऊपर जाएगा तो उनको लॉस होगा, तो वो अपने उसको डिफेंड करेंगे, उसको दोबारा से नीचे धकेलेंगे वो। आप देखो आराम से यहाँ पे कोई दिक्कत ही नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, प्राइस हमेशा नीचे ही है इसके। अब आज का जो हमारा, आ, आज का जो सेशन है हमारा, इस सेशन में क्या हुआ है, प्राइस को एकदम से इन्होंने मतलब ओपन ही इतना ऊपर गया है और एक ही कैंडल में 400-500 पॉइंट की एक कैंडल बनी है, ठीक है। तो जनरली जब इस तरह का प्राइस एक्शन हो तो पहली कैंडल आपने अवॉइड कर देनी है। यहाँ पे हम कोई पोजीशन नहीं बनाएंगे, हम पोजीशन इस तरह के प्राइस एक्शन में नहीं बनाएंगे। अब ये नीचे आ गया है, अब यहाँ पे इसने यहाँ पे सपोर्ट लिया, अब ये लेवल हमारा सपोर्ट का लेवल बन गया। जो भी बड़े प्लेयर्स हैं, जिन लोगों ने यहाँ पे बाइंग करके इसको ऊपर ले गए हैं बड़े, तो ये इनका एक सपोर्ट लेवल होगा। इसके ऊपर अगर प्राइस जाएगा, ठीक है, और प्राइस एक्शन यहाँ पे दिखेगा हमें एक अच्छा प्राइस एक्शन है, तो हम इसमें एंट्री करेंगे। नहीं तो आप यहाँ पे देखें जो पहले के हमारे प्लेयर्स थे, जो पहले के हमारे बड़े प्लेयर्स थे, उन्होंने फिर इसको नीचे कर दिया है। और आप यहाँ पे देखें आज के दिन यानी कि जो 3 तारीख का सेशन है, इसमें यहाँ पे एक हमारी ट्रेड बनती है, क्योंकि प्राइस इसके बीच में अगर प्राइस है तो हम ट्रेड नहीं करेंगे। अगर ऊपर क्लियर कट हमें इंडिकेशन दे रहा है जाने का तो हम तब ट्रेड करेंगे। अब यहाँ पे इसने ये कैंडल पे नीचे इसने यहाँ पे कैंडल क्लोज कर दिया है और उसके बाद भी हमारी जो कैंडल है वो नीचे ही है, तो यहाँ पे एक प्रॉपर हम एंट्री ले सकते हैं। और अभी मार्केट लाइव ही है, बहुत प्रोबेबिलिटी है कि ये मार्केट हमारा यहाँ से नीचे की मूवमेंट दिखाए। ठीक है फ्रेंड्स, तो I hope आप समझ गए होंगे। हमने वन आवर के चार्ट पे अपना जो स्विंग हाई है, स्विंग लो लेवल है, उसको मार्क कर लेना है, क्योंकि वहाँ पे हमारे बड़े प्लेयर्स की एंट्री है। उसके बाद हमने उन्हीं लेवल्स को देखना है कि उन लेवल्स पे आके मार्केट क्या यहाँ पे उसका रिएक्शन क्या है। वो, वो जैसे भी ये जो, जो ये जो दोनों लेवल्स हमारे, इन दोनों लेवल्स के ऊपर है तो बुलिश है, इसके नीचे है तो हमारा बेरिश है। हम हैच करके पोजीशन बनाएंगे तो डेफिनेटली यहाँ पे हमें एक अच्छी ट्रेड मिलेगी। और ये आपके सामने आज के दिन की ये ट्रेड है, यहाँ पे हमें अच्छी ट्रेड मिली है। अब देखते हैं कि इसमें मतलब क्या हमारा इसमें आउटकम होता है ट्रेड का, बट मेरे हिसाब से यहाँ पे एक, एक नीचे की मूवमेंट यहाँ पे आ सकती है। फ्रेंड्स, 2 बजे के आसपास हमने इस सेटअप की मदद से एक ट्रेड फाइंड की थी यहाँ पे, एक बेरिश ट्रेड। तो आप देखें यहाँ पे इस लेवल के आसपास कहीं मार्केट था 2 बजे के आसपास, और उसके बाद मार्केट ने क्या नीचे की मूवमेंट दी है। आप देख रहे हो फ्रेंड्स, ये मार्केट उस टाइम पे पैंतीस छः सौ साढ़े छः सौ के आसपास था और अभी पैंतीस तीन सौ के आसपास है। तो ढाई सौ तीन सौ पॉइंट की मूवमेंट आपको यहाँ पे मिल गई है। इंट्राडे में और क्या चाहिए आपको, ढाई सौ तीन सौ पॉइंट की मूवमेंट आपको with in with in one hour, यानी कि 2 बजे के आसपास थे। और अभी आप देखो यहाँ पे, अभी आप देखो तीन बज के छः मिनट हुए हैं, ठीक है। तो आप आराम से अपना प्रॉफिट ट्रेल कर सकते हो। तो कहने का मतलब फ्रेंड्स, ये लेवल्स बहुत अच्छी तरह से काम करते हैं। आपने जो मैंने वीडियो में चीज़ें बताई हैं उनको ध्यान से आपने देखना है, समझना है और आपने उसके हिसाब से ही ट्रेड लेनी है। आपके सामने यहाँ पे एक लाइव ट्रेड में दो बजे मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे हमारी नीचे ट्रेड बनती है और उसके बाद मूवमेंट आप देख सकते हैं किस कितनी अच्छी इंट्राडे में हमें मूवमेंट मिली है। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो आप वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए friends. Thank you so much.